हेलो एवरीवन, देखिए अब unit सिक्स का एफ पार्ट करते हैं हम, diffraction and the polarisation of light. तो देखो सबसे पहला जो टॉपिक आता है इसमें वो क्या है, Diffraction of light. Diffraction क्या होती है, देखो इसको समझो पहले तो। जैसे डिफ्रैक्शन को आप ऐसे समझ सकते हो, जैसे ये एक विंडो है, ठीक है, ये एक विंडो है इस तरीके से, क्लियर। अब इस विंडो में से जब लाइट बाहर आती है, ठीक है, वो किस तरीके से आती है उस चीज़ को समझो। देखो जैसे इस विंडो से जब लाइट जाएगी बाहर तो इस तरीके से निकलेगी वो ऐसे, ठीक है। जैसे ये विंडो है, विंडो में से लाइट इस तरीके से करके बाहर जाती है, ठीक है। तो मतलब क्या है, वो इसके शार्प जो ये एजेस होते हैं ना, ठीक है, इनकी तरफ क्या होती है, बेंड होती है लाइट, ठीक है ना, इस तरीके से निकलती है वो लाइट। अगर इस तरीके से हम दिखाएं इसमें, इस तरीके से ऐसे करके लाइट बाहर आती है, ठीक है, अगर समझ पा रहे हो थ्री डी में, ठीक है। नहीं तो आप देखना कभी भी जब विंडो में से कोई लाइट बाहर आ रही होती है तो वो उसके जो एजेस होते हैं ना, उन वहाँ से क्या होती है, उसकी तरफ बेंड हो जाती है। बेंड मतलब क्या, जैसे मान लो इस तरीके से मैं आपको बताऊँ, ठीक है, ये विंडो है, इसमें से लाइट आ रही है, ठीक है, तो ये इसके एजेस पे क्या हो जाती है, बेंड हो जाएगी, ठीक है, मतलब इस तरीके से, ठीक, एजेस पे क्या हो जाएगी, बेंड हो जाएगी। अगर मैं ये इसमें यहाँ थ्री डी में बनाना चाहूँ ये वाली विंडो, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से समझो आप ये चीज़, ठीक है। यहाँ से लाइट जैसे आई है आपके पास, ठीक है, तो वो इसके एजेस पे यहाँ से बेंड हो जाएगी इस तरीके से, ठीक है, ये इधर से जाएगी इस तरीके से और ये इस साइड से ऐसे ऐसे बाहर निकलेगी। समझ पा रहे हो आप बात को, ठीक है, समझ रहे हो ये चीज़ जो मैंने समझाई है। अब इसको आप थोड़ा सा इमेजिन कर लेना बस, ठीक है। अब देखो यहाँ से समझो इस बात को क्या कह रहा है, the phenomenon of bending of light around the sharp corner. जो फिनोमिना है बेंड होना लाइट का अराउंड द शार्प कॉर्नर, जैसे मैंने आपको बताया ये शार्प कॉर्नर्स थे, ठीक है, इनकी तरफ क्या हो गई, ये बेंड हो गई जैसे यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे इसको मैं नॉर्मली आपको समझाऊँ, जैसे मान लो ये एक यहाँ पर इतना पार्ट है जिसमें से लाइट बाहर आ रही है, ठीक है, तो लाइट जब आएगी बाहर यहाँ से तो वो कैसे जाएगी, ये जो शार्प एज है, ठीक है ना, इनकी तरफ बेंड हो जाएगी इस तरफ, ये बेंडिंग होती है, बेंड हो रही है इन शार्प एजेस की तरफ, इस तरीके से ज़्यादा समझ में आ रही होगी बात, ठीक है। The phenomenon of bending of light around the sharp corners, ये शार्प कॉर्नर्स हैं हमारे यहाँ पर, ठीक है, तो इनकी तरफ क्या हो जाती है, बेंड हो जाती है। And spreading of light within the geometrical shadow, और स्प्रेड होती है लाइट कैसे, geometrical shadow of the opaque obstacles. Opaque obstacles क्या हैं, ये वाले, ठीक है ना, ये वाले ओपेक ऑब्स्टेकल्स हैं। जैसे मान लो ये विंडो है इतनी, ये वाली क्या है यहाँ पर, ये वॉल है, इस तरीके से आप समझो, ठीक है। तो ये क्या हो गए, ऑब्स्टेकल हो गए एक तरह से, ठीक है। तो इनकी ज्योमेट्रिकल शेडो पड़ेगी, ज्योमेट्रिकल शेडो यहाँ होगी। देखो लाइट तो यहाँ से निकल रही है, यहाँ पर इनकी क्या हो जाती है, शेडो हो जाती है, मतलब यहाँ अंधेरा होता है ना, तो ये इनकी क्या हो जाएगी, इस साइड ये शेडो हो जाएगी। तो वो चीज़ आपको बोल रहा है, and the spreading of light within the geometrical shadow, ये इधर भी शेडो है, इधर भी शेडो है, और इन बिटवीन this क्या हो रही है, ये लाइट स्प्रेड हो रही है, ठीक है, is called the diffraction of light. क्या समझ में आई है कहानी? दोबारा समझ लो डिफ्रैक्शन का मतलब क्या है। जैसे मान लो ये आपके पास ये इतना पार्ट है जिसमें से लाइट को आना है, ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा, अब ये जो शार्प एजेस है इनकी तरफ लाइट बेंड हो जाएगी इस तरीके से, और ये स्प्रेड हो रही है, इसका मतलब लाइट इस तरीके से, समझ रहे हो। और इसको इस तरीके से बोल सकते हो आप कि इनकी जो ज्योमेट्रिकल शेडो है, ये जो शार्प एजेस है इनकी ज्योमेट्रिकल शेडो होगी, ठीक है, तो ज्योमेट्रिकल शेडो के बीच में ये लाइट स्प्रेड हो रही है, ठीक है, यही बात बोलते हैं यहाँ पर, the phenomena of bending of light around the sharp corners and the spreading of light, spreading of light within the geometrical shadow, within the geometrical shadow, ये वाली जो है इनकी ज्योमेट्रिकल शेडो इस वाले पार्ट में बन रही है और इस वाले की यहाँ इस वाले पार्ट में बन रही है, तो इतने पार्ट में क्या हो रही है, ये स्प्रेड हो रही है। ठीक है, दोबारा पढ़ लो, the spreading of light within the geometrical shadow of the opaque obstacles, obstacles ये वाले, ठीक है ना, ये वाली वॉल है जो यहाँ पर obstacle, is called the diffraction of light. क्या इतनी बात समझ में आई है या नहीं आई है बताओ, क्लियर है कहानी? ठीक है, तो वैसे भी आपने देखा ही होगा ये चीज़, नॉर्मली जैसे एक विंडो में से जब ये लाइट इस तरीके से आ रही है तो ये यहाँ बाहर किस तरीके से निकलती है, जैसे ये मैंने बना रखा है यहाँ थ्री डी में, इस तरीके से बाहर आएगी लाइट, ठीक है ना, ये लाइट ऐसे आ रही है और जब विंडो आएगी तो विंडो में से ऐसे बाहर निकलेगी करके, ठीक है, वो चीज़ है ये, क्लियर। तो डिफ्रैक्शन जो होगी यहाँ पर नोट करके हमने एक पॉइंट लिखा हुआ है, diffraction is more when slit width a is smaller than the wavelength of light. इस चीज़ को देखो समझते हैं किस तरीके से कह रहा है ये। देखो जैसे मान लो ये आपके पास जो है, ये मैंने एक स्लिट लगा दी यहाँ पर, क्या लगा दी ये स्लिट, और जिसकी विड्थ कितनी है यहाँ, ये वाली विड्थ जो है इसकी कितनी है, ए है मान लो, क्या है, ए विड्थ की है ये स्लिट। अब देखो दूर से जो लाइट आ रही है, ठीक है, उसके जो वेव फ्रंट्स हैं वो कैसे बनते हैं यहाँ पर, स्ट्रेट ही बनते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये स्ट्रेट वेव फ्रंट्स आ रहे हैं, मतलब दूर से लाइट आ रही है, ठीक। और यहाँ पर हमने क्या किया, एक स्लिट लगा दी जिसकी विड्थ कितनी है, ए है, ठीक। अब आपको ये चीज़ पता है कि ये यहाँ से जो लाइट निकलेगी, ठीक है, ये तो आपको पता ही है कि ये जो ये वेव फ्रंट्स होते हैं एक तरह से क्या होते हैं, ये न्यू सोर्स ऑफ लाइट का काम करते हैं, ठीक है। और ये हर एक पॉइंट इनका क्या होता है आपका secondary वेवलेट होता है, ठीक है, जो कि एक नया सोर्स ऑफ लाइट का काम करता है। ये चीज़ आपको पता है, secondary वेवलेट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या होंगे आपके पास, ये secondary वेव फ्रंट निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, किस तरीके से निकलेंगे आपको पता है, secondary वेव फ्रंट्स इस तरीके से, ठीक है ना। यहाँ से ये सोर्स हो गया ना, तो इसकी तरफ इस तरीके से बनेंगे ये वेव फ्रंट्स, जो कि हम बोलते हैं इनको कौन से वेव फ्रंट्स हैं ये, secondary. क्लियर है इस तरीके से। कितनी बात समझ में आ रही है नहीं? तो लाइट हम किस तरीके से इसमें दिखा सकते हैं, इस तरीके से। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, समझ रहे हो ये चीज़, ठीक है। और यहाँ पर जो लैम्डा है, लैम्डा क्या होता है, ये ये दो आपके पास जो वेव फ्रंट हैं, ठीक है, इनके बीच का ये जो डिस्टेंस है ये लैम्डा। ये लैम्डा क्यों होता है, देखो जैसे आपको बताया हुआ है, जैसे ये सोर्स है, ठीक है, और मान लो यहाँ से ये वेव्स जा रही हैं इस तरीके से, ठीक है, इधर से भी ये वेव्स जाएंगी, ठीक है, और इधर से भी ये वेव्स जाएंगी, ठीक, और इधर भी बना देता हूँ ये, क्लियर। अब आपको पता है ये वाला क्या होता है, क्रस्ट होता है, और ये वाला ट्रफ होता है, और क्रस्ट और ट्रफ के बीच का जो डिस्टेंस होता है ये होता है लैम्डा, इसी को बोलते हैं हम वेवलेंथ, ठीक है, क्रस्ट और ट्रफ वाले पार्ट को। देखो जो ये वेव फ्रंट बनते थे आपके पास, ये क्रस्ट वाले क्रस्ट पे बनते थे और ट्रफ वाले ट्रफ पे बनते थे, ठीक है। जैसे ये वाला क्रस्ट वाला हो गया, ये वाला ट्रफ वाला हो जाएगा आपके पास, समझ रहे हो। तो ये जब हम ये दो गोल वाले इस तरीके से बना रहे हैं, तो ये वाला क्रस्ट वाला है, ये वाला ट्रफ वाला है, तो इनके बीच का डिस्टेंस क्या होगा, लैम्डा ही होगा, ऑब्वियस सी बात है।
क्योंकि यहाँ का क्रस्ट और ट्रफ का ही हमने लैम्डा बोला है, तो ये वाला क्रस्ट का वेव फ्रंट है, ये वाला ट्रफ का वेव फ्रंट है, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा, लैम्डा होगा, ठीक है। इसी तरीके से हम कहते क्या कहते हैं, ये बनते जाएंगे बनते जाएंगे, बड़े होते जाएंगे बड़े होते जाएंगे, तो इनका स्मॉल पार्ट हमें कैसा दिखना शुरू हो जाएगा दूर से, स्ट्रेट। तो स्ट्रेट में भी एक क्रस्ट का होगा एक ट्रफ का होगा, तो इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, ये लैम्डा, इसी को हम वेवलेंथ बोलते हैं, इसलिए ये लैम्डा है। अब जो कहानी क्या है कि ये जो लैम्डा है हमारे पास, ठीक है, यहाँ देखो क्या लिखा हुआ है, डिफ्रैक्शन इज मोर, डिफ्रैक्शन ज़्यादा कब होगी, जब ये ए मतलब विड्थ स्मॉल होगी इस वेवलेंथ से। क्लियर है इतनी बात। अब ये वाला जो केस है, ये हमने माना है कि ये विड्थ ज़्यादा है इससे, लैम्डा से, समझ रहे हो। तो विड्थ ज़्यादा है तो इसमें डिफ्रैक्शन क्या होगी, कम होगी, क्योंकि डिफ्रैक्शन ज़्यादा कहाँ होगी, जहाँ पर ये विड्थ कम होगी और ये लैम्डा ज़्यादा होगा। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है, बताओ जरा जल्दी से, ठीक है। अब जैसे इसमें हम दूसरा पार्ट इसका ही बना लेते हैं, ठीक है, जिसमें हम जो ये विड्थ है स्लिट की, इसको इक्वल कर लेते हैं। यहाँ पर ये देखो, ये हम इक्वल कर लेते हैं, ये वाली जो है लैम्डा और ये जो है विड्थ ए, ये हम क्या कर लेते हैं, इक्वल कर लेते हैं, ठीक है। तो इसमें डिफ्रैक्शन थोड़ी इस वाले से ज़्यादा होगी, तो इस वाले से ज़्यादा मतलब क्या होगी, ये बैंड थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी इस तरफ, इस तरीके से आप बना सकते हो, ठीक है, ऐसे। और यहाँ भी क्या कर सकते हो आप, ये वेव फ्रंट बनाओगे इस तरीके से, ठीक है, यहाँ से वेव फ्रंट इसी तरीके से निकलेंगे, और यहाँ पर थोड़ी डिफ्रैक्शन इस वाले पार्ट से क्या हो रही है, थोड़ी ज़्यादा हो रही है, ठीक है। और इसमें भी आप ये एरो बना दो इस तरीके से। क्लियर है इतनी बात, ठीक है, समझते हो ना ये सब चीज़ें। तो वेव फ्रंट्स के ऊपर ये लाइंस क्या है, लाइट रेज हैं, क्लियर। अब इसमें थर्ड पार्ट आप कैसे बना सकते हो, जिसमें आप क्या करो, लैम्डा को ज़्यादा कर दो, तो डिफ्रैक्शन उस केस में क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी। वो मैं यहाँ बना के दिखा देता हूँ आपको। जैसे मान लो ये आपके पास जो है स्मॉल है ए, ठीक है, और यहाँ पर जो ये वेव फ्रंट्स आ रहे हैं आपके पास, ठीक है, इनका जो वेवलेंथ है ये क्या है, ज़्यादा है as compare to this width A, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे कि लैम्डा ज़्यादा है ए से, क्लियर है। तो इसमें डिफ्रैक्शन क्या होगी, बहुत ज़्यादा होने वाली है, ठीक है, मतलब ये बेंडिंग ज़्यादा होगी, ठीक है। तो ये बेंडिंग हम इसमें ज़्यादा बना देंगे इस तरीके से। समझते हो बात को या नहीं, बताओ ज़रा जल्दी से। इस तरीके से ये आप बना सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर भी क्या होगा आपके पास, ये वेव फ्रंट्स बन जाएंगे इस तरीके से। तो आपको मेन कहानी क्या समझनी है कि जहाँ पर ये विड्थ कम होगी as compare to this lambda, वहाँ डिफ्रैक्शन ज़्यादा होगी, ठीक है। और जहाँ ये विड्थ ज़्यादा हुई और लैम्डा कम हुआ, वहाँ डिफ्रैक्शन कम होगी, जैसे ये वाला केस था हमारा। और जिसमें इक्वल में होगा तो as compare to this one इसमें थोड़ी ज़्यादा होगी, और जिसमें ए कम है आपके पास, ठीक है, और ये वाला इक्वल है, तो इन दोनों को अगर कंपेयर करें तो जहाँ ए हमारा कम है लैम्डा से, तो वहाँ पर क्या होगी आपका, ज़्यादा डिफ्रैक्शन होगी as compare to equal to वाले से। तो ये आप कंपैरिजन इसके करके देख सकते हो, ठीक है। तो मेन कहानी समझनी है डिफ्रैक्शन है क्या, कि जब लाइट बेंड हो जाती है शार्प कॉर्नर्स पे, ठीक है, ये शार्प कॉर्नर्स पर ही बेंड हो रही है, ठीक। और जो हम इसमें बोलते हैं कि जो इनकी शेडो होती है, जो ऑब्स्टेकल जो होता है ये आपके पास, ओपेक ऑब्स्टेकल, मतलब एक तो ट्रांसपेरेंट होता है, ये ओपेक है, ठीक है, जिसमें से लाइट यहाँ से ट्रांसफर नहीं हो सकती, ये ये कैसा होता है, ओपेक होता है। तो इनकी शेडो बनेगी, तो शेडो के बीच के रीजन में आप बोल सकते हो कि लाइट स्प्रेड हो रही है, इधर भी शेडो होगी और इधर भी शेडो होगी।
ऐसे आप इसको समझ सकते हो। क्या इतनी बात क्लियर है? और मेन कहानी क्या समझनी है कि स्लिट विड्थ है जो आपकी वो कैसी होनी चाहिए, स्मॉलर होनी चाहिए एज कंपेयर टू वेवलेंथ, ठीक है। तो उस केस में डिफ्रैक्शन ज़्यादा होगी। क्या इतनी बात समझ में आई है या नहीं आई है बताओ, क्लियर है इतनी कहानी, ठीक है। अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे diffraction of light at single slit next video में, क्लियर। इतना आप ये वाला नोट कर लो, क्लियर है, ओके जी, थैंक यू।